हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नंदन डेनिम लिमिटेड पे। फ्रेंड्स, स्टॉक में कैसा मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा, क्या इसके सपोर्ट रहेंगे, क्या इसके टारगेट रहेंगे, डिटेल से समझेंगे। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो, ताकि जब भी मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। बात करते हैं सबसे पहले फंडामेंटल के। फंडामेंटल ठीक ठीक है भाई, स्मॉल कैप है, रिस्क और रिटर्न दोनों ही ज़्यादा हैं। इतने कैपिटल लगाना जितने आप गंवाने के लिए रेडी हो। मैं जो भी स्मॉल कैप या पेनी स्टॉक होते हैं उसमें यही बात बोलती हूँ, रिस्क और रिटर्न दोनों ही ज़्यादा है, क्योंकि ये एक लॉजिकल बात रहती है। हमेशा ही रिस्क ज़्यादा क्यों रहता है? क्योंकि स्मॉल कैप और पेनी स्टॉक कभी भी क्रैश कर सकते हैं, बिल्कुल बंद हो सकते हैं, इसीलिए रिस्क ज़्यादा है। और अगर रिटर्न देने लग जाए तो ख़तरनाक रिटर्न भी ये देते हैं, आप जितना सोच भी नहीं सकते उतना रिटर्न भी दे देते हैं। अब बात करते हैं कि कैसा मूवमेंट आपको स्टॉक में देखने को मिलेगा। यहाँ पे हमारी एक रेजिस्टेंस जोन है और वहाँ से ही मार्केट करेक्शन हमें दिखा रही है। यहाँ पे नीचे का जो लेवल है 39.4 का है और ऊपर का जो लेवल है रेजिस्टेंस जोन का वो है 41.15 का। अगर ये इसका ब्रेकआउट देती है तो भाई शानदार रिटर्न यहाँ पे दे सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ से मार्केट ने करेक्शन दिखाई है, तो टारगेट अगर ब्रेकआउट देता है तो कहाँ तक के रहेंगे ये हम देख लेते हैं। ये टारगेट रहेगा 46 के करीब का अगर ब्रेकआउट देता है तो। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखोगे तो डबल टॉप या फिर आप ट्रिपल टॉप भी कह सकते हो, यहाँ पे बनता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ से भाई प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिल सकती है, यहाँ से करेक्शन देखने को मिल सकती है, क्योंकि यहाँ पे जो पैटर्न बन रहा है वो भी आपको नजर आ रहा होगा। अगर हम छोटा करें वीकली चार्ट पे, वीकली चार्ट पे आपको अच्छे से नजर आ जाएगा कि कौन सा पैटर्न यहाँ पे बन रहा है। यहाँ पे है ना डब्लू पैटर्न बन गया ना। अगर ब्रेकआउट देता तो जितनी ये डेप्थ है उतना ही अपसाइड जाएगा। इसका जो टारगेट रहेगा वो 46 से भी ऊपर का रहेगा अगर ये ब्रेकआउट देता है तो। ब्रेकआउट के बाद प्लीज़ कंफर्मेशन जरूर लिया करें। बहुत से लोग बस ऊपर जाने लग जाए तभी एंट्री कर लेते हैं। ब्रेकआउट के बाद रीटेस्ट के लिए भी मार्केट आती है, उस टाइम पे आप अपनी पोजीशन बना सकते हो, अच्छे रिटर्न आपको मिल सकते हैं। अगर यहाँ से गिरावट देखने को मिली क्योंकि ट्रिपल टॉप बन रहा है तो यहाँ पे जो सपोर्ट रहने वाला है, पहला जो सपोर्ट रहेगा वो 35.20 का रहेगा और जो सेकंड जो सपोर्ट रहेगा वो रहेगा यहाँ पे 30.40 का और उसके बाद नेक्स्ट जो सपोर्ट रहेगा वो 26.90 का रहने वाला है। बाकी आप सभी को पता है कि नंदन डेनिम काम क्या करती है भाई, डेनिम की ये जो कपड़े हैं वो बनाती है डेनिम, और पूरी जो देश है उसमें सेकंड नंबर पे ये डेनिम का मतलब प्रोडक्शन करती है। और यह इनके पास 2000 से भी ज़्यादा वैरायटी के डेनिम जो क्लोथ्स हैं उनकी वैरायटी है 2000 से भी ज़्यादा की। बाकी आपका क्या कहना है इस स्टॉक के बारे में आप comment करके बता सकते हैं। और इस वीडियो का motive only for education purpose है, मैं किसी को पर्सनली रिकमेंड नहीं करती कि आप स्टॉक में बाई करो, सेल करो या होल्ड करो।